नमस्ते एवरिबन इस स्टूडियो में बात करने वाले हाउ तु फाइंड मीन वेरियंस बीडियन मोड एन हार्मोनिक मीन इन कंटिनियूस रैंडम वरियेबल अब मीन और वेरियंस के उपर हम वीडियो बना चुके है इसलिए फिर से एक बार मैं समझाओंगा उसका टेंचन मतलो हम डार्ट ल्भी संस्क्य उपर जम करते कैसे और सबूर्ट करोगे आपके आपको कourं कटनियूस काultur अन्ज इसका मतलब यह कंटिनियूस का अगर यह नहीं है तो आपका मतलब कौशिं से आप identify कर सकते हों कि आप directly सम के ओपर जम करते हैं continuous random variable has PDF this find all these things तो अभी mean में क्या है एक्स इस इकॉल टो अभी mean के formula क्या है यह mean के formula यहापे मैंने यहापे direct पेल दिये तो अभी यहापे 0 to 1 खहां से आया यहां से आया एक्स ग्रेटर दान एक्वाल टो जिरो और x is less than or equal to 1 तो 0 to 1 then x into function of x dx तो अभी यहापे function of x के जिए पर मैंने यह लिखा क्योंकि यह दिया गया है और x वैसे क्या वैसा then six bar क्योंकि six constant है and then यह सारी चीज़े यहापे x अंदर गया तो यह आता है and then अभी यहापे इन दोनों का integration किया अगर x square का integration करते है तो x cube upon 3 minus x cube का integration करते है तो x4 upon 4 and यह limit 0 to 1 अब 1 अंदर जाएंगा x के जिए पर 1 आएगा तो 1 upon 3 1 upon 4 and 0 अंदर गया तो सब 0 आएगा तो लिखने के ज़रूत नहीं है and then this अगर इसको आप calculate करते है तो 4 1s are 4 minus 3 1s are 3 4 minus 3 upon 12 1 upon 2 क्योंकि यहाँ पर 1 upon 12 आएगा और 1 6 आएगा और 6 12s are 2 I mean 6 2s are 12 तो यहाँ पर 2 आएगा okay then अगर आपको variance calculate करना तो आपको e x square की भी जरूरत पढ़ती है तो e x square का formula है हमारे पास जो मैंने यहाँ पे पेल दिया है तो अभी यहाँ पे x square function of x की जगे पर हमने function of x जो question में दिया वो रखा then वहाँ पे 6 बार गया x square अंदर गया तो यह आएगा then इसको integrate किया तो यह आएगा then 1 अंदर जाएगा x square पर 1 आया तो यह आएगा 0 दालने की जरूरत नहीं कि सब 0 हो जाएगा then cross multiplication यह आएगा is equal to 3 upon 10 then अभी आपको e x square और e x का value मिल चुका है और अभी वो दोनों के दोनों values हम variance के अंदर डालेंगे then e x square minus e x raise to whole square तो e x square का value है minus e x का value जो 1 upon 2 आता है the whole square तो this minus 1 upon 4 क्योंकि 2 to the 4 और is equal to 1 upon 20 cross multiplication करो आपको value मिल जाएगा then अभी यह होगे हमने mean calculate किया variance calculate किया अब हम calculate करेंगे median अभी हम आजाते हैं median के उपर तो median का क्या सीन है अभी यहां पे देखो median का मतलब होता है midpoint अभी कोई भी probability lies between 0 to 1 वह तो आपको पता है तो अगर from 0 to 1 है तो हमारे जो median median midpoint होगा तो में मतलब like either say either तक हाफ होगा और इसका इंडिकरेशन में निकाल रही हम continuous में हार एक चीज़ इंडिकरेशन में होती है और अगर from this to this अगर इसका integration निकाल तो उसका भी value half होता है मतलब इसका is equal to half यह में लिख सकता हो क्योंकि दोनों equal है क्योंकि यह midpoint है right so अभी इन दोनों में से कोई भी equation मैं solve कर सकता हो तो मैं यह solve करोगा क्योंकि it is comparatively more easy क्योंकि there is from 0 to m okay m to 1 है तो मतलब दो बार करना पड़ेगा 0 to 1 है तो एक बार ही करना पड़ेगा क्या मैं आपको पता चलेगा बात में तो अभी मैं इसमें values डालूंगा so that would be 0 to m f x की जगे पे हमारा values 6 into x minus x square and then dx तो अभी 6 बाहर चले जाएगा तो this and x square upon 2 minus x cube upon 3 इसका indication करेंगे हम लोग and dx तो यहां पे आएगा 0 to m so abhi m अंदर जाएगा मतलब x के जगे पे m आएगा so it would be 6 into m upon 2 minus i mean m square upon 2 sorry for that और यहां पे is equal to आएगा by the way is equal to sorry minus is equal to 1 upon 2 आएगा 1 upon 2 क्योंकि this and m square upon 2 minus m cube upon 3 और जिरो नहीं आएगा क्योंकि जिरो अगर आया तो सब जिरो हो जाएगा इसलिए is equal to 1 upon 2 ओके अब आगे बढ़ते हम लोग अब हम क्या करेंगे 6 अंदर को लेकी जाएगे तो अभी आपे 6 अगर अंदर गया तो 6m square upon 2 it would be 3m square so 3m square minus 6m cube upon 3 that would be 2m cube 2m cube is equal to 1 upon 2 so अगर इसे आपने द्यान से देखा तो एक equation बनता है मतलब अगर इन दोनों को मैं अगर उदर लेके गया तो it would be 2m cube minus 3m square एक cube 2m cube minus 3m square plus 1 upon 2 is equal to 0 आएगा तो एक equation है तो अगर इसको हम solve करेंगे with respect to Kelsey तो m के 3 value जाएंगे अब Kelsey के मतलब से solve करते हैं हम लोग तो यह हमारा Kelsey है यह जो Kelsey सबसे जादा modified version है और exam के according अगर आप देखो तो ऐसे sum solve कर सकता है जो बाकी के scientific calculator नहीं कर सकता और अगर वो some exam में आए और अगर यह कैसे आपके पास नहीं है तो आपको manually solve करने पढ़ सकते हैं वो सम और उसमें आपके बहुत सारी गल्तिया हो सकते हैं तो अगर आपको एक Kelsey करना है तो इसका Amazon best by link आपको description मिल जाएगा आप वाजा के इसकाल से को purchase कर सकता हो यह हमारे channel के लिए भी बहुत ज़दा एक रहेगा ताकि मैं आपके लिए जादा-ज़दा नए subjects ला सकूँ उसके लिए बहुत ज़दा बेनिफिचल होगा तो अभी हम मेनू में जाते है मेनू में जाने के बाद यहां पे there is an option called equation and function so हमारे equation polynomial है 3 degree हम दबाएंगे क्योंकि 3 degree है हमारे equation का highest degree है so that would be 2m cube minus 3m square and यहापे 0 हाएगा क्योंकि यहापे 0.5 में लिखूंगा क्योंकि 1.5 और 0.5 से ही में होता है okay is equal to क्या था answer minus 0.366 then there is 1.366 and then there is 0.5 so now जैसे कि आपने Kelsey में देखा कि हमारे m के 3 values आते है यह अब इन में से कोई भी एक चूज करना है कोई भी मतलब लाइक कोई भी नहीं चूज कर सकते है यह नहीं चूज कर सकते हो आप यह भी नहीं चूज कर सकते हो क्योंकि probability always lies between 0 to 1 तो यह माइनस में चला गया यह 1 के उधर चला गया बीच में चला गया 0.5 तो यह अभी तो हमारा median हो गया अभी mode पे जाते है अभी we have to substitute that f-x is equal to 0 f-x का मतलब है कि यह जो हमारा function of x है इसका हमें differentiate करना है with respect to x एक बार so it would be 6 into 1 minus 2 x is equal to 0 तो अभी 6 minus 12 x is equal to 0 so इसको मैं ऐसे भी लिख सकता हूँ क्योंकि minus 12 उधर गया तो यह रफ हो जाएगा and then x is equal to 6 upon 12 that is 1 upon 2 तो x is equal to 2 तो अभी mode भी हो गया अभी हमें क्या calculate करना है अभी हमें calculate करना हार्मोनिक मीन so अभी harmonic mean harmonic mean का formula यह होता है अभी यहापे 0 to 1 formula में नहीं होता है वहाँ पे a to b होता है 0 to 1 हमने इसलिए लिखा क्योंकि हमारे इसमें condition वैसा है ओके तो अभी हम 1 upon x इसके अंदर हम value डालेंगे तो function of x हमें पता है कि 6 into x minus x square जिसमें हम क्या करते हम 6 बाहर लेकि जाते क्योंकि वह constant है यहाँ भी एका x minus x square dx तो अभी x अंदर जाएगा तो अगर 1 upon x अंदर गया तो यहाँ पे आएका x upon x यह रफ़ उता हूं हम है और यहाँ भी आएमा एक स्क्वार आपान एक स्क्वार उता तो अभी इसको हमें एक बार इंटिग्रेट करना पड़ेगा, so that would be x minus x square upon 2, and yeah, 0 to 1, so अभी 1 अंदर जाएगा, so it would be 6, 1 minus 1 upon 2, और 0 अंदर नहीं जाएगा, क्योंकि अगर 0 अंदर गया, x की जगह पे तो इट वोड़ भी सब 0 हो जाएगा, so अंदर जाने की ज़रत नहीं है उसे, so 6 into 1 upon 2, so it would be 6 upon 2 is equal to 1 to 2 और 3 to 6, so अभी इसका मतलब क्या है, 1 upon h is equal to 3, so अगर 1 upon h 3 है, तो इसका मतलब h उदर चले जाएगा, so 1 upon 3 is equal to h, so अभी h हैने की हर्मोनिक मीन is 1 upon 3, so हर्मोनिक मीन is 1 upon 3, guys, now a very important thing, जैसे की आपके topics, जैसे की discrete random variable होगा, continuous random variable होगा, then there are many other topics, and many other topics का मतलब उता है, many other types of sums, many other examples, तो अब YouTube पे, मैं इतने सारे examples, you can see, इतने सारे types of examples, cover नहीं कर सकता, तो मैं ये ट्राइ करता हो YouTube पे, कि मैं जादा से जादा ऐसे examples cover करू, you can say, ऐसे types of sums cover करू, जो कि थोड़े hard है, you can say, जो कि ऐसे sums है, जो बहुत सारी चीज़े cover कर लेते हैं, ताकि आपको चीज़े पता चले जाए सब, कैसे चीज़े को solve करते हैं, बक, अगर आपको exam के लिए prepare करना है, क्योंकि ये subject में लोग को KT आभ टक लग जाता है, आपको पता ही है, पर कहते रहत हो यहाँ पे, तो अगर आपको subject के लिए prepare करना है, तो आपको जादा से जादा exemples solve करने चाहिए, जादा सादा ऐसे examples solve करने चाहिए, उन examples को भी practice करके exam में गए तो आप फार दोगे 70-80% marks कहीं नहीं जाएंगे आपके ठीक है so notes are very important notes में मैंने सारे ऐसे examples cover किया ठीक है so अगर आपको हमारे handwritten notes करीदने है तो उसको purchase करने का link आपको description में मिल जाएगा and वहाँ पर मैंने वह भी mention किया कि क्या-क्या topics हम cover करने वाले या पर क्या-क्या value हमारे notes आपको provide करेगी okay so this is the end of this video thank you for watching this video subscribe to my other youtube channel as well called planet ojas यहाँ पर मैं motivational videos बनाता हूँ यहाँ पर मैं vlogs भी डालता हूँ but basically यहाँ पर मैं आपके साथ value adding content share करता हूँ यह आपके life में बहुत ज्यादा value add कर सकती है okay so thank you for watching this video and have a nice day bye bye